हाँ जी फ्रेंड्स, क्या हाल चाल? Welcome with Kritika Saw. So guys, ये जो अधेड़ उम्र के निब्बा निब्बी है, मतलब जिनका आधा ज़िंदगी पार हो गया और अभी आधा बाकी है, उनका देखिए नया ब्लॉग आ गया है। और इस नए ब्लॉग में किस मैटर पे चर्चा होने वाली है वो तो मैं जानती हूँ कि आप लोग सब जान चुके होंगे और अंदाज़ा भी लगा चुके होंगे। और बहुत कम लोगों को मुझे ऐसा लगता है कि इस चीज़ से प्रॉब्लम होगी, क्योंकि जिस तरह से ये साहिबा मैडम के व्लॉग के नीचे जो कमेंट है, कुछ ही लोगों को इस मैटर पे आपत्ति हुई है, बाकी सब तो खैर मज़े से इसका व्लॉग देख रहे हैं, क्योंकि आफ्टर ऑल पेड पीआर है तो देखेंगे ही। और इसी के तरह पाकिस्तान से तो बांग्लादेश से, वहाँ से इसके पेड पीआर है, इसके फॉलोअर्स है, तो जाहिर सी बात है जैसी ये है हो सकता है वैसे वो भी होंगे, इसीलिए ज़्यादा किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है। कुछ ही है जिसे थोड़ा मोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है, कुछ लोगों ने कुछ कमेंट किए हैं, बाकी तो खैर मस्ती से ये व्लॉग देख ही रहे हैं और बहुत शौक़ से देख रहे हैं। तो चलिए हम बढ़ते हैं वीडियो में आगे। फर्स्टली तो हम उन लोगों से ये बात पूछना चाहते हैं जो आकर के मेरे कमेंट सेक्शन में बकवास करते हैं, तुम्हें क्या तुम्हें क्या प्रॉब्लम हो रही है, ऐसी हो वैसी हो, तुम अपना चैनल बनाओ, ये करो, तुम अपना दिखाओ, ये वो हेन तेन लन फन जो भी फलाना ढिमकाना बकते हैं। तो तुम मुझे ये बताओ कि तुम लोग मुझे जो बोलते हो ठीक है मैं तो सुन लेती हूँ, लेकिन सबा मैडम जो अपने व्लॉग में दिखा रही है, एक फैमिली व्लॉग में, जो कि ये बोलती है कि मैं एक फैमिली व्लॉग बनाती हूँ, मैं एक फैमिली व्लॉगर हूँ, हमारा लेवल ऐसा है, हमारा लेवल इतना ऊंचा सेट है, जो जनाब ने लेवल सेट कर करके दिखाया था, एकदम हाथ अपने सर से भी दस गुना ऊपर कर करके कि ये है हमारा लेवल और ये है हमारा फैमिली व्लॉगर, हम लोग इस तरह से फैमिली व्लॉगर है और ऐसी फैमिली व्लॉगिंग करते हैं। तो साहिबा मैडम ने जो ये दिखाया ये किस हद तक सही था और कितना सही था, और सही था कि गलत था, पहले तो ये कमेंट कर करके मुझे बताना। और मुझे मालूम है कि अधिकतर लोग कमेंट सेक्शन में यही कहेंगे कि हाँ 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 क्या प्रॉब्लम है इसमें, जाने दो, थोड़ी मतलब अब तो एडवांस हो गई है सिचुएशन, जनरेशन है, इससे वैसे ये वो। तो मैं जितने भी सर मैडम जो कोई भी हो, जो भी कमेंट करते हो, हमारी जनरेशन, हमारी कल्चर इतना भी ज़्यादा एडवांस नहीं हो गई है भैया, इतनी भी एडवांस नहीं हो गई है कि हम कैमरा ऑन कर करके सब कुछ दिखाते रहें। एक हस्बैंड वाइफ का रिलेशन, आ, उनका आगे का मोमेंट, इंटीमेट मोमेंट, उनका लविंग मोमेंट, ये सारा कुछ हम कैमरा ऑन कर करके और पूरे इंडिया को दिखाएं। इंडिया के इसके तो पाकिस्तान, बांग्लादेश, पूरे देश देश में फॉलोअर्स है, अधिकतर तो वहीं के हैं, तो वहाँ के लोगों को दिखाएं। इंडिया में तो लोगों की कमी नहीं है, तो यहाँ के भी लोग देखेंगे, वहाँ के भी लोग देखेंगे, कितने सारे बच्चे होंगे, कितने बड़े होंगे, कितने बूढ़े होंगे, बहुत कोई होंगे, हर जनरेशन के लोग होंगे जो इसका व्लॉग देखते होंगे, वो सबको ये दिखा रही है और आप लोगों की नज़र में बहुत अच्छी बात है ये। ऐसा मुझे लगता है कि मेरे कमेंट में यही सब आने ही वाला है। जो लोग अभी तक मेरे बात को समझ नहीं पाए, मैं क्लियरली बता देती हूँ कि मैं बोल रही हूँ कि सबा मैडम ने जो व्लॉग डाला था, इसमें देखिए इसने क्या किया कि एक प्रैंक किया अपने जाहिद के साथ में कि क्या बोलता है, मैं कैमरा यहाँ पे रख देती हूँ और बोलूँगी खालिद को, खालिद नियाज़ को कि अपने फनी को कि तुम एक नया यूट्यूब चैनल खोल लो और वो क्या बोलता है हाँ ना क्या भी कन्वर्सेशन होती है हमारे बीच में, ये सब इसमें शूट हो जाएगा और एक तरह से मैं ये प्रैंक करूँगी। जबकि साफ पता चल रहा था कि ये कोई प्रैंक नहीं है, ये एक स्क्रिप्टेड प्रैंक है। सब कुछ जाना हुआ बूझा हुआ, दोनों जान रहे थे कि ऐसा ऐसा कैमरा यहाँ पर ऑन है, ऐसा ऐसा चीज़ें यहाँ पर है, क्योंकि साहिबा मैडम कभी भी, भी मतलब अपने घर पे सर पे दुपट्टा रख करके नहीं रहती है। वो सर पे दुपट्टा तभी रखती है <laughs> जब उसे व्लॉग शूट करना होता है, जब उसे वीडियो शूट करना होता है, तभी वो अपने सर पे दुपट्टा रहती है, अदरवाइज़ वो ऐसे ही रहती है। बहुत बार हम लोगों ने देखा है कि सनी जाकर के अचानक से उसे शूट करने लग जाता है तो बोलती है नहीं नहीं नहीं, नहीं हटाओ हटाओ हटाओ, चाद-, चादर ओढ़ करके सो जाती है कि नहीं नहीं मैंने अपने सर पे अभी दुपट्टा नहीं रखा है। तो अभी उसने सर पर दुपट्टा रखा और उधर से खालिद आ गए। इसका मतलब वो भी जान रहे हैं हंड्रेड परसेंट कि ये भी कहीं ना कहीं कैमरा ऑन है, इस वजह से इसने सर पे दुपट्टा रखा है। लेकिन उसे तो एक्टिंग करनी आती नहीं है तो क्या करेगा, तो अब जैसा हुआ वैसा एक्टिंग कर दिया। तो इस सिचुएशन में जब यहाँ पर ये सब कन्वर्सेशन चल रहा था तब सनी साहब जा कर के साहिबा मैडम को किस करते हैं, क्योंकि वो ये दिखा रहा है कि उसे नहीं मालूम है कि कैमरा ऑन है। वो सोच रहा है कि हम लोग दोनों रूम में अकेले हैं, कैमरा तो ऑन है नहीं, तो हमारा रोमांटिक सीन जो चल रहा है हम वो कर लेते हैं, क्या प्रॉब्लम होता है। तो इसमें देखिए कोई गलत बात नहीं है, एक हस्बैंड वाइफ के रिलेशन में किस हग वगैरह ये सब कुछ होना कोई गलत नहीं है। आजकल तो कपल्स में ऐसा हो जाता है, अ, इस, इससे ज़्यादा लेवल तक कपल्स बढ़ जाते हैं जो कि शादीशुदा भी नहीं है, सिर्फ अभी रिलेशनशिप में ही है, वो इससे ज़्यादा लेवल तक कर जाते हैं। तो ये तो फिर भी हस्बैंड वाइफ है, इनके बीच में तो इससे ज़्यादा बहुत कुछ जो कुछ भी हुआ है सो हो गया है, सो इसमें कोई गलत नहीं है, अच्छी बात है। लेकिन इसको तुम व्लॉग में जो दिखा रही हो, मतलब किस हद तक नीचे गिरोगी साहिबा मैडम। अरे मैं जानती हूँ कि तुम चौबीसों घंटे तुम्हारे दिमाग में चलता रहता है ट्वेंटी फोर आवर्स कि कब क्या कुछ हो कि मैं फटाक से मुंबई दौड़ करके चली जाऊँ और ए से जे तक जेड तक का जितना भी कहानी अपनी भाभी से सीखूँ। तुम्हारी भाभी ने भी अभी यही किया था, अपना प्रेगनेंसी वाला जो सब कुछ उसने शेयर किया सो तो किया ही, डिलीवरी का एक एक मोमेंट, जैसे जैसे वाटर ब्रेक हुआ, जो जो हुआ, एक एक चीज़ डिटेल में उसने भी शेयर की। इसी नीचता पर उतर करके, इसी वाहियात हरकत पे उतर कर करके, इतना डीपली जा करके उसे भी बताने की ज़रूरत नहीं थी। और इस पे भी मैंने एक वीडियो बनाया है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, जा करके देख लीजिएगा कि मैडम ने भी इस तरह से एकदम डीपली जा जा करके एक एक चीज़ एकदम अंदर घुस घुस करके बता रही थी कि ऐसे ऐसे मेरे साथ में डिलीवरी हुआ में ऐसा ऐसा हुआ था, जो कि बताने की कहीं कोई ज़रूरत नहीं थी। से इसका व्लॉग देखा होगा साहिबा मैडम ने, इसने भी सोचा कि चलो भाभी इतनी डीपली जा कर के बता रही है, इस या इस तरह से इसको कंटेंट की तरह यूज़ कर रही है, चलो हम भी एक नया पैतरा आजमाते हैं, अपना इंटीमेट मोमेंट दिखाते हैं, रोमांटिक सीन दिखाते हैं, ताकि लोग हमको भी एकदम टारगेट पर लेकर के चले जाएँ। जाहिर से मतलब एकदम नॉर्मल बात है कि हाँ अभी इस तरह का जो भी ये व्लॉग में दिखा रही है, लोग इसके बारे में बात करेंगे ही, इसे ट्रोल करेंगे, इसे इस बात की फ़िक्र नहीं कि हाँ मुझे ट्रोल करेंगे, चलो मेरे बारे में बात हो रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरे इस ब्लॉग को देखेंगे क्योंकि बात होगा तो हर लोग इसके ब्लॉग में जा कर के देखेगा कि हाँ ऐसा हुआ है, ऐसा हुआ है, चलो हम लोग इसका ब्लॉग देखते हैं। तो जाहिर सी बात है कि इसके व्यूज़ ऊपर चले जाएंगे, साहिबा मैडम रुपया कमा लेगी। मतलब खुद को बेच कर कर के पैसे कमाना ये कहाँ की समझदारी है, मुझे समझ नहीं आता। इसे इतना समझ नहीं आ रहा।
फ्रेंड्स ऐसी बात नहीं है फ्रेंड्स, आप लोग क्यों मेरे बारे में ऐसा ऐसा बोल रहे हो? आ, वो आ, वो वो आ, वो क्या हुआ था ना, वो घबराहट होने लगी फ्रेंड्स। एक मिनट एक मिनट मैं बता रही हूँ। वो क्या हुआ ना कि मैंने ना कैमरा ऑन किया था ना और सनी को सब कुछ पता था, लेकिन उसे एक्टिंग करनी नहीं आती है फ्रेंड्स, इस वजह से ना ऐसा हो गया। और ना और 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 क्या हुआ ना कि ऐसा कुछ नहीं है जैसा आप लोग सोच रहे हो, वो तो मेरे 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 फेस पे ना बाल आ गया था फ्रेंड्स। आप लोग तो जानते हो मैं हिजाब सिर्फ ड्रामा करने के लिए लेती हूँ, मुझे हिजाब से कोई मतलब नहीं है, ये तो सिर्फ एक फ़ैशन है मेरे लिए। तो ना तो अच्छे से हिजाब नहीं लिया था ना, तो इसलिए फेस पे बाल आ गया। और ना सनी ना बस वही हटा रहा था फ्रेंड्स। और और वो इमोजी तो मैंने ऐसे ही लगा दिया ताकि आप लोग डाउट करो आ, कि, कि, कि मेरे और सनी के बीच में वो रोमांटिक किसिंग सीन चल रहा है, क्योंकि अब मैं मोटी हो गई ना तो सनी मुझसे प्यार नहीं करता फ्रेंड्स, बस इसी इसीलिए मैंने ऐसे किया। बाकी बाकी आ, बाकी वो घबराहट हो रही है फ्रेंड्स, बाकी ऐसी कोई बात नहीं है फ्रेंड्स। आप लोग प्लीज़ ऐसे मत बोलिए, कोई बैड कमेंट नहीं करिए फ्रेंड्स। सनी मेरा फनी है फ्रेंड्स, प्लीज़ फ्रेंड्स। मेरे पापा क्या सोचेंगे फ्रेंड्स, मेरे भैया क्या सोचेंगे फ्रेंड्स, फिर मुझे गुनाह पड़ जाएगा, भैया बोलेंगे कि सबा को गुनाह पड़ेगा, गुनाह पड़ेगा फ्रेंड्स, ऐसा नहीं करिए। और और वैसे भी भाभी ने भी तो कंटेंट के लिए अपना डिलीवरी का सारा कुछ इतना डीपली में बताया था, तो उसे तो कोई ट्रोल नहीं कर रहा। आप लोग मेरे ही पीछे आ, मेरे ही पीछे बड़े घबराहट हो रही है फ्रेंड्स। भाई भी इतना पैसा कमा रहे हैं, मुझे भी तो पैसे कमाने के लिए कुछ करना था ना फ्रेंड्स, बस इसीलिए तो प्रैंक था फ्रेंड्स, प्रैंक था और कुछ भी नहीं फ्रेंड्स। प्लीज़ आप लोग मुझे अनसब्सक्राइब नहीं करिएगा फ्रेंड्स, मेरे पेड फॉलोअर्स मुझे प्लीज़ फॉलो रखिएगा।
साहिबा मैडम तुम्हें इतना समझ नहीं आ रहा कि तुम्हारे जो व्लॉग है वो तुम्हारे घर के तो लोग देखते ही देखते हैं, घर में बच्चे हैं वो लोग देखते हैं। अभी तुम्हारे आ, वो क्या बोलती है ननद, हाँ ननद का बच्चा भी व्लॉग बनाता है जिसके बारे में तुमने इंस्टाग्राम पे डाला था, वो भी देखेगा तुम्हारा व्लॉग। तुम्हारा खाली तो खैर देखेगा तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन तुम्हारे पापा, तुम्हारे ससुर, सास, तुम्हारी तुम्हारी अम्मी, ये सब कोई देखेंगे। उसके बाद बहुत सारे ऐसे टीनेजर बच्चे होंगे जो तुम्हारे व्लॉग देखते होंगे, टीनेजर से नीचे के होंगे जो देखते होंगे, बहुत सारे जेंट्स, बहुत सारे वाइफ, बहुत सारी औरतों के हस्बैंड वगैरह भी देखते होंगे, बहुत सारी औरतें तुम्हारे ब्लॉग को देखती है, हो सकता है उसके हस्बैंड भी, हो सकता है तुम अपना ब्लॉग चालू किया होगा तुम्हारा और साथ में उसका हस्बैंड भी बैठा हुआ होगा, तो वो भी तो देखेगा। तो तुम जो बोलती हो कि एक पर्दा है, एक पर्दा है, एक पर्दा है, हमारे मुस्लिम कल्चर में ऐसा होता है, हमारे रिलीजन में ऐसा होता है, हमें सब कुछ कवर करके रखना होता है, सर से लेके पैर तक हमारा कुछ नहीं दिखता है, सिर्फ आंखें दिखती है, उसके अलावा हमारे बॉडी का और कुछ भी नहीं दिखता है। हिजाब का इतना बड़ा स्टोरी तुमने डाल दिया था, तो मतलब अभी तुम्हें ये सब कुछ भी याद नहीं है? तुम अपने रूम का एक रोमांटिक सीन वाला मोमेंट कैप्चर कर कर करके और उसको जो व्लॉगिंग में डाल रही हो और बोलती हो कि मैं फैमिली व्लॉगर हूँ, इस तरह ये तो तुम्हारे सबको ही देखेंगे, तो इसमें तुम्हें गुनाह नहीं पड़ेगा। अब जनाब ज़रा आप मुझे बताइए कि इसमें इससे गुनाह नहीं पड़ेगा, गुनाह खाली हमें पड़ेगा क्योंकि हम औरतें हैं, हम कुछ औरतें हैं जो आप लोगों की हकीकत सामने लाते हैं तो अल्लाह देख रहा है और हमें गुनाह देगा। लेकिन अल्लाह ये नहीं देख रहा है कि तुम इस तरह से कर रही है, तुम्हारी बहन इस तरह से कर रही है, तो उसे गुनाह नहीं पड़ेगा। अब जनाब ने चुप्पी, अब जनाब एकदम चुप्पी साध लेंगे कि अब तो मुझे कुछ नहीं कहना है, मेरी बहन तो इस लेवल तक गिर गई है, मतलब इतना नीचे गिर गई है, इतना नीचे गिर गई है कि पैसे कमाने के लिए ये लोग किसी भी हद तक जा सकते हैं, किसी भी हद तक जा सकते हैं। इनका ना कोई लिमिटेशन है, ना कोई बाउंड्रीज़ है, ना कोई पर्दा है, कुछ भी नहीं है। भैया रुपया कमाना है तो किसी को भी कंटेंट बना लो और कुछ भी दिखा दो, लोग तो देखेंगे ही क्योंकि पेड पीआर है, ऊपर से बेवकूफ़ से तो बेवकूफ़ ही भरे हुए हैं, तो हंड्रेड परसेंट देखेंगे। जैसे ये साहिबा मैडम है।
वेल गाइस, आज के पॉडकास्ट में बस इतना ही। अगर प्लीज़ पॉडकास्ट पसंद आया हो, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और Ibrahim Family से जुड़ी जानकारी पाने के लिए, हमारे रिव्यूज़ जानने के लिए उनके व्लॉग्स पे प्लीज़ हमारे चैनल पे बने रहें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Have a nice day, bye bye, love you.